है कि नाउ दिस्कूस वन मोर वेस्ट बेस्ट उन गैट दिव देवन 16 में आया है कि रिमिट पर वेस्ट केश्ट इस लिमिट एक्टेंस तू इंफिनिटी स्क्वेर रुट अपकी पास लिमित एक्स तू इन फिनिटी क्यों जो है यह इसमें गिवन है limit x tends to infinity और x square plus x minus 1 और minus x जब कभी भी ऐसे questions आएंगे हम उसमें एक simple से approach follow करने वाले क्या कि rationalize करके ही हम उसको solve कर पाएंगे तो क्या कीजी rationalize कर दीजी rationalize कैसे करते हैं यह जो function है उसका opposite sign से multiply और divide कराना है तो यह बनने वाला x square plus x minus 1 plus x divided by x square plus x minus 1 plus x यह बन जाएगा students a minus b और a plus b so this will become limit x tends to infinity यह हुआ x square plus x minus 1 और minus x square divided by क्या रहे गया as it is हो जाएगा x square plus x minus 1 और यहां क्या बन रहा है हमारे पास plus x अब देखिएगा यहां से क्या हो रहा है x square से x square cancel हो रहा है आप जो मेरी पास value रह रही है एक बार उसको note down कर दे है limit x tends to infinity यह बन रहा है x minus 1 divided by यह values as it is है कितना बन रहा है x square plus x minus 1 और plus x अब मेरी बात को सुनिएगा अच्छे से students यह जो values आ रही है है यह थोड़ा इंपॉर्टेंट इसको वापी समझिए यह आ रहा है लिमिट एक स्टेंज टू infinity x minus 1 x square plus x minus 1 plus x देखिए हम क्या कर सकते हैं यहां लिमिट एक स्टेंज टू infinity है तो सीधी तो लिमिट आप अपलाई कभी भी नहीं करेंगे जब कभी भी एक बात को अच्छे से ध्यान रखिए जब कभी भी लिमिट एक स्टेंज टू इंफिनिटी वाला option है और जब हम numerator और denominator की बात करेंगे अगर इन दोनों में क्या हो पावर सेम है मिस जो यहां एक सार और यहां पर भी एक सारा है मिस जो और डिग्री आ रही है वो सेम आरी डिग्री दोनों की सेम आरी है तो आप क्या करेंगे हमेशा हमेशा 1 by x बनाने का ट्राइ करेंगे चीए 1 by x बनाएंगे उससे हम क्या करेंगे हम सिधा उसमे 1 by infinity यह 0 बना सकते हैं लेकिन अगर क्या हो फिर्स्ट केस यह बन सकता है सेकिंड में क्या हो कि आपने limit x 10 to infinity में ट्राइ किया और numerator वाले में क्या रही है value आपके पास आ रही है x square और नीचे आ रह है वह numerator से क्या हो जादा हो मींस यह ऐसा बन जाए 1 by x square यह x by x square के form बन जाएगा तो उसकेस में आचर क्या हो जाएगा 1 by x मिस क्या बन जाने वाला है 0 बन जाने वाला है तो यह कुछ cases होते हैं जो infinity यह limit x 10 to infinity के लिए हम discuss कर सकते हैं तो अभी हमारे पास जो case दिख रहा है को दिख रहा है यहाँ पर clearly यहाँ x है यहाँ x है और यहाँ भी x मिस numerator दोनों में जो degree आ रही है वो क्या आ रही है बिल्कुल same आ रही है so we can apply here x 10 to infinity है हम इसमें से क्या करने वाले है x को बाहर निकालने वाले है तो यह बन जाएगा students हमारे पास limit x 10 to infinity यह x अगर बाहर x square और यहाँ क्या बन गया 1 और यहाँ से भी मुझे क्या मिल गया overall x बार मिल गया x x cancel out हो गया यह बन जाएगा limit x 10 to infinity 1 minus 0 यहाँ पर मिल गया आपको 1 plus 0 और यहाँ पर क्या मिल गया 1 तो ultimately आपको इस question का answer क्या मिलने वाला है after putting the limit you will get answer क्या आजाएगा हमारा सिधा सिधा 1 by 2 इंपोर्टेंट क्योशे ने यह किस पर बेज़र limit x 10 to infinity वाले concept पर है यह ध्यान रखेंगी आप अगर limit x 10 to infinity है numerator की डिगरी सेम होगी तो हम क्या कर सकते है उसको 1 by x की फॉर्म में बना सकते यह x common ले सकते है numerator की डिगरी क्या है जादा है डिगरी की कम है तो answer हम डिरेट हम है और डिनामेटर की ज्यादा है तो answer हमारा क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा ओके स्टुरेंट्स